तो इस वीडियो पे आप देखूगे दुनी के पाथ ऐसे चानवात जिने अपनी सेल्फ प्रोटक्शन की अनुक्का टिक्स के लिए दुनिया भर में जाने जाते हैं जापनीज इस्मॉल बीस इसने इनेटी इस्टेंट की स्टाडीज को अपना यहां ए माख्या जाएन हर्नेट को घेटती है और उसके ओपर चिपके एक गोला बाना लेती है इसके बाद ए माख्या इतनी तेजी से अपनी पंग लियती है कि इससे जबरदस हिस पैदा होने लगती है और एह हिट इतने जादा होती है कि जाएन हर्नेट को जिन्दा जला देती है अब सबल उड़ता है कि इस हिट में माख्य क्यों नहीं जलती तो इसके जवाब है कि भाई मेंसन से सिप घर की अंदर ही मौजून जाए नहीं हर्नेट ही जरम होती है जबकि बाहर का टिमपरिचर एक तर नार्मल रहता है हैक फिश समुद्र के तल्ले में रहने मला इस मचले के पास ना तो इस्पाइन है और ना तो जबरे लेकिन इसके बाब जूद भी हैक फिश के पास अपने आपको बचाने के लिए एक ऐसा हत्यार है जो कि बरे-बरे मचलियों का दम घुटाने के लिए काफी है इस मचली को खुद पर जब कत्र मैसूस होता है उसी समय एक ऐसा लिकुड रिलिस करती है जो कि पाने में गुलते ही इसको गरा और चिपचपा बना देती है यानि एलिकुड अपनी आसपास की पानी को रबर या चुमगं जैसे बना देती है जिसमें फास कर इसके दुस्मन का या दम घुट जाएगा या फिर इससे बच कर अपनी जान बचाने की कोसिस में जूट जाएगा हैक फिस के डिफेंस पाउर का अंदजा आप आमेरिका का औरगिन में हुआ एक्सिटेन से लगा सकते हो जुलाई 2017 में हैक फिस से भरी एक कांटेनर का एक्सिटेन हुआ रोड साप करने के लिए जैसे ही सरक पर पानी गिराया गया तो उहां कुछ इस तरह का नजरा देखनों को मिला पार्क्यूपाइन सरीड पर हजरों काटे बला इस जिप को हलके में लेना बहत दर्दनाथ साबित हो सकता है आपको ये बात जानकर हैरानी होगी कि आमतार पर एक सास परक्यूपाइन की सरीड पर लगबक 30,000 से भी ज़्यादा काटी पाई जाते है ऐसे में ए जोदी कोई भी जानवार या बैक्ती टेच कर ले तो उससे कम से कम 10 से 15 स्पाइक का दर्थ सहन करन ना पर सकता है इसकंग छचुंदर की तरह देखने बाला एच छोटा सा जिप सेल्फ डिफेंस के लिए जोटी काम मिल लेते हैं और किसी भी बारे जानवार की पैर पीछे रखवा सकता है इसकंग के पास एक ऐसा कायमाद इस पर है जिसके मादद से ओ अपना परड़क्सन करती है इसकंग जब भी अपनी उपर खत्रा मेहसूस करती है उसी समय ए इतना खत्रनाग इस पर छोटी है कि कोई भी जानवार या इनसान इसके इसमल को सहिन नहीं कर सकता पता दे ए इस पर किसी भी बैक्ती या जानवार की आखों में चला जाए तो उसे अंधर तक कर सकती है अनना चिपकर्न के पास नहीं होती है कम इस पीड और आलसी पन की बज़य से सिकरो के लिए इसका सिकर करना एक सीटे से भी आसन हो सकता था जदि इसके पास एस उप्हाफार नहीं होता जब होन्ड लिजर को हलके में लेकर कोई भी सिकारी इस पर हामलग करने के लिए इसका करिब आता है तो इन लिजर अपनी आखों से असली खुन इस पर करता है एक खुन सिकरियों को डारता तो है लेकिन इसके साथ अगर एक खुन सिकरियों को लग जाए तो जलम ही पैदाओ कर सकता है बता देखी होन लिजार जितना खुन एक इस्पेम में फैकता है और उनकी सरीर का 30% होता है जिसका तुरंद रिपोड़क्शन भी हो जाता है तो दोस्तो इस वीडियो पर बस इतना ही वीडियो पस्तल आई हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और हमरे चैनल को सब्क्राइब कीजिए धन्यवाद